Hello everyone, welcome to GATE Academy Plus. मैं हूं Venugopal Sharma और मैं आपको पढ़ा रहा हूं Strength of Materials. Last video में हमने ई के जी और म्यू के बीच जो रिलेशनशिप थी वो हमने देख ली थी। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं members in series and member in parallels. हम देखेंगे कि डिफरेंट काइंड ऑफ मेंबर्स को किस तरह से अरेंज किया जाए तो उसे मैं मेंबर इन सीरीज कहूंगा या उसे मैं Members in Parallel कहूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। तो members in series and parallel को समझने के लिए सिंपल से कुछ कंसेप्ट है जिनका हमको ध्यान रखना है, ठीक है। तो मैं अगर किसी सिंगल मेंबर की बात करूं, ठीक है, अब प्रिज्मेटिक मेंबर इसकी बात करूं मैं, इस पे मैं अगर कोई लोड लगाता हूं यहां पर और इसको मैं इस एंड पे फिक्स कर देता हूं, तो मैं देखूंगा कि जितना लोड मैं यहां पर अप्लाई कर रहा हूं उतना ही ये जो सपोर्ट मैंने यहां पर प्रोवाइड किया है वो उतना ही यहां पर रेजिस्टिंग फोर्स प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। So R that is resisting force will be equal to the applied load P, ये यहां पर होगा। नाउ अगर मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो मुझे दिखेगा कि ये जो सिंगल कंपोनेंट था द प्रिज्मेटिक बार, ये जो है एक टेंसाइल फोर्स को कैरी कर रहा है, ठीक है, और ये टेंशन में है। तो यहां पर अगर इसका क्रॉस सेक्शन ए होगा तो इस केस में मैं इसका स्ट्रेस की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकता हूं sigma is equal to P by A का यूज करते हुए। ओके, नाउ सबसे पहले देखते हैं हम लोग Members in Series कब बोलेंगे। अब यहां पर मैंने देखा कि सिंगल कंपोनेंट की बात की मैंने, उसके बाद मैंने यहां पर बताया कि यहां एक सपोर्ट लगा हुआ था, इस सपोर्ट ने क्या किया, इस सपोर्ट ने मेरे द्वारा लगाए गए फोर्स को रेजिस्ट किया, ठीक है। नाउ अगर नंबर ऑफ मेंबर्स जिनका साइज अलग हो सकता है, जिनका मटेरियल अलग हो सकता है, उनको अगर मैं जोड़ दूं एंड टू एंड, तो ऐसे मेंबर्स को मैं बोलूंगा Members in Series. जैसे कि यहां पर मैंने एक कंपोनेंट लिया था, अब मैं नंबर ऑफ कंपोनेंट्स ले लेता हूं। This is first, this is second and this is third. मैं तीन कंपोनेंट्स को यहां पर जोड़ दिया, ठीक है। नाउ ये जो तीनों कंपोनेंट्स हैं, ये तीनों कंपोनेंट एंड टू एंड, एक सिरा दूसरे सिरे से जुड़ा हुआ है, एंड टू एंड कनेक्टेड है, तो ऐसे मेंबर्स को मैं बोलता हूं Members in Series. अब ये देख करके समझ आता है कि एंड टू एंड कनेक्शन अगर होगा तो वो Members in Series होगा। नाउ इसको मैं टेक्निकली या फिर बोल सकता हूं मैकेनिकली कैसे डिफाइन करूंगा कि Members in Series है। सो, मैं अगर इसके इसको एक एंड पे फिक्स रख देता हूं फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। नाउ यहाँ पर किसी भी एक एंड पे मैं इस पे एक सिंगल लोड लगाता हूं, चाहता तो मैं उसको इस तरफ से फिक्स करके इस तरफ से भी लोड अप्लाई कर सकता था, ठीक है। तो यहां पर मैं इसको एक सिंगल लोड यहां पर अप्लाई करता हूं, तो देखूंगा मैं कि जितना लोड थ्री पे आ रहा है, टू पे आ रहा है, वन पे आ रहा है, वो सभी इक्वल मिलेंगे। इसको समझने के लिए, इसको ऑब्जर्व करने के लिए हम मेथड देखेंगे एक छोटा सा, that is known as method of section, ठीक है, मेथड ऑफ सेक्शन। अब इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो Strength of Material का सब्जेक्ट है इसमें मेथड ऑफ सेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है, हर यूनिट में हर टॉपिक पे ये हमको हेल्प करता है एनालिसिस करने में, ठीक है। नाउ मेथड ऑफ सेक्शन क्या कहता है, हम जानते हैं कि जो स्ट्रेस है उसकी डेफिनेशन है resisting force per unit area, और जो रेजिस्टेंस फोर्स है वो बेसिकली इंटरनल फोर्स है। हम जैसे यहाँ पर लोड अप्लाई कर रहे हैं P, ठीक है, तो ये जो P है ये एक्सटर्नल फोर्स है। मैंने जब स्ट्रेस के बारे में आपको बताया है वहां पर मैंने क्लियर किया था कि जो स्ट्रेस की डेफिनेशन है दैट इज रेजिस्टिंग फोर्स, जिसको मैं F से डिनोट करता हूं, अपॉन द एरिया होता है। But in case of static equilibrium जो F होगा उसका मैग्नीट्यूड अप्लाइड लोड के बराबर होता है फॉर स्टैटिक इक्विलिब्रियम। ओके, ये हम लोग देख चुके हैं पहले। तो यहां पर मुझे बेसिक रिक्वायरमेंट किस चीज की है, बेसिक रिक्वायरमेंट है मुझे इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स की कैलकुलेशन करने की। सो, उस इंटरनल फोर्स को कैलकुलेट करने के लिए, उसकी ऑब्जर्वेशन करने के लिए हम यहां पर सेक्शंस कट करते हैं, ठीक है। जहां पर भी मुझे इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स कैलकुलेट करना होगा उस जगह पे, उस मेंबर पे मैं सेक्शन काटूंगा, ठीक है, और वहां पर देखूंगा कि उस पर्टिकुलर सेक्शन पे कितना इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स आ रहा है। इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स को फाइंड आउट करने के लिए हमेशा मैं स्टैटिक इक्विलिब्रियम का जो कंडीशन होता है that is summation of F is equal to zero, इसको मैं यहां पर अप्लाई करूंगा। ओके, जैसे कि सबसे पहले मैं यहां पर देखता हूं थर्ड सेगमेंट जो है उसका, ठीक है, तो थर्ड सेगमेंट पे देख सकता हूं मैं, यहां पर लोड लग रहा है P, ठीक। अब थर्ड सेगमेंट के किसी भी एंड पे और कोई भी दूसरा यहां पर लोड नहीं लग रहा है, तो यहां पर मैं सेक्शन काटूं अगर, ठीक है, यहां सेक्शन काटूं और इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो मुझे देखने को मिलेगा कि resistance force F is equal to P आ रहा है। Summation of F equal to zero अगर मैं अप्लाई करूं, यहाँ पर सब कंडीशन ऑफ स्टैटिक इक्विलिब्रियम अगर मैं अप्लाई करूं तो मुझे देखने को मिलेगा कि यहां से फिर आपको resistance force equal to applied load मिल रहा है फॉर सेगमेंट नंबर थ्री। सिमिलरली अगर मैं सेक्शन टू पर ये जो आपका सेगमेंट टू है इस पे कोई सेक्शन काटूं तो मुझे देखने को मिलेगा कि यहां पर भी जो रेजिस्टेंस फोर्स आएगा सेगमेंट नंबर टू पर, ठीक है, this is resisting force F, this is segment number two, इसके पहले और कोई फोर्स नहीं है तो यहां पर अभी सिर्फ एक ही फोर्स है दैट इज पी, तो सेगमेंट नंबर टू पर भी फोर्स आया F equal to P, that is resistance resisting force at the segment number two will be equal to the applied load P. Similarly first पे भी जब मैं सेम ऑपरेशन परफॉर्म करूंगा तो मुझे वहां भी वैसा ही रिजल्ट मिलेगा, यानी कि सेक्शन नंबर सेगमेंट नंबर वन पे जो सेक्शन काटूंगा उसके लिए भी F इक्वल टू मुझे P मिलेगा।
सो यहां पर जो रेजिस्टेंस फोर्स आ रहा है F इक्वल टू P मिल रहा है by using static equilibrium condition. तो मैंने देखा कि इस तरह से जब मेंबर को मैं एंड टू एंड कनेक्ट करता हूं और किसी एक एंड पे अगर मैं कोई सिंगल लोड अप्लाई करता हूं, यहां पर ध्यान देने लायक बात यह है कि मेंबर सीरीज में है या Parallel में है, इसको जज करने के लिए हम लोग किसी एक एक्सट्रीम एंड पे एक सिंगल लोड अप्लाई करते हैं। We can not justify it by applying number of load at number of points. Number of loads अगर मैं नंबर ऑफ पॉइंट पे लगा दूंगा तो मैं डायरेक्टली जज नहीं कर पाऊंगा कि मेंबर सीरीज में है या मेंबर Parallel में है। ओके, तो मैं यहां पर एक सिंगल लोड लगाया तो मैंने देखा कि जो लोड है वो सभी मेंबर्स इक्वली कैरी कर रहे हैं, सभी में वो बराबर है, ठीक है, सभी में एक जैसा है। यहां पर जो लोड था P, जो लोड मैंने अप्लाई किया, ये लोड बिल्कुल भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुआ है, इन्होंने आपस में लोड को शेयर नहीं किया है। लोड जो है सभी में इक्वली लग रहा है, इसमें भी P लोड लग रहा है, इसमें भी P लोड लग रहा है, इसमें भी P लोड लग रहा है। तो इस केस को जब मेंबर्स में सेम लोड होता है उस केस को मैं बोलूंगा Members in Series. तो पहला क्राइटेरिया क्या है मेंबर इन सीरीज का? Members in series, member in series के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होना चाहिए? End to end connection, end to end connection ये होना चाहिए। और सभी मेंबर्स में, सभी मेंबर्स में लोड सेम होना चाहिए, load is same, load is same in all members, in all members if a single load, if a single load is applied at extreme end, ठीक है। नाउ अब आप देखेंगे जैसा कि मैंने बोला कि Members in Series के लिए जो कंपोनेंट है उनका मटेरियल डिफरेंट हो सकता है, उनकी लेंथ डिफरेंट हो सकती है, उनकी क्रॉस सेक्शंस अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो लेट अस से इसकी लेंथ L1 है, मेंबर नंबर 2 की लेंथ L2 है एंड 3 की L3 है। ओके, देन जो मटेरियल है वो भी हम यहाँ पर डिफरेंट मान लेते हैं। तो अगर मटेरियल डिफरेंट होगा तो मैकेनिकली हम देखेंगे उसका जो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है वो भी डिफरेंट होगा। So this will be E1, this is E2 and this is E3। यहां पर मैंने जो डायग्राम बनाया है इस पर्टिकुलर डायग्राम में जो क्रॉस सेक्शन एरिया आप देख सकते हो सभी का जो क्रॉस सेक्शन एरिया अलग अलग है। तो ले, ले लेता हूं, यहाँ पर A1 है, मेंबर नंबर 2 के लिए A2 है, मेंबर नंबर 3 के लिए A3 है, ठीक है। तो यहां मुझे देखने को मिलेगा कि सबका जो क्रॉस सेक्शन एरिया, यंग्स मॉडुलस और लेंथ जो है वो अलग-अलग है। अब हम जानते हैं कि चेंज इन लेंथ का जो फॉर्मूला होता है, change in length del L is equal to होता है पी एल अपॉन ए, ठीक है। P L upon A is the formula for change in length. This is formula to calculate change in length.
Where P is the force acting on the component, L is the length of the component, A is the cross section area of the component and E is the Young's modulus of elasticity. Okay, so यहां पर मैं देख सकता हूं कि इस फॉर्मूले से अगर मैं लिखूं del L1, so this will be equal to, then मैंने देखा है सभी कंपोनेंट में सेम लोड है, ये हो जाएगा P L1 upon A1 E1। P जो है सभी में सेम है, सेम वैसी डेल L2 लिखूंगा P L2 upon A2 E2, then del L3 equal to होगा P L3 A3 into E3। तो ये जो तीन वैल्यूज हैं, these are the values of change in length of each component. सभी में इतना इतना चेंज मुझे ऑब्जर्व करने को मिल रहा है, ठीक है। अब अगर मैं यहां पर टेंसाइल लोड लगाया हूं और सभी में टेंसाइल लोड आप देख सकते हैं लग रहा है, तो यहां से क्लियर है कि सभी की लेंथ इंक्रीज होगी, ठीक है। तो लेट अस से वन की लेंथ इतनी इंक्रीज हो गई, this is the increase in length of one, and this is increase in length of two, and this is increase in length of three. तो सभी को मैं जोड़ दूंगा, ये वन का चेंज इन लेंथ, ये टू का चेंज इन लेंथ एंड ये थ्री का चेंज इन लेंथ, तो मुझे टोटल चेंज इन लेंथ मिल जाएगा, that is del L total, del L T for total, ठीक है। So this will be equal to summation of all change in length. तो ये तीसरा पॉइंट मुझे मिल गया, important point for members in series, that the total change in length, change in length of component, or I can say members in parallel, members in series, members in series, that is del L total, T for total, is equal to summation of change in length of each member, summation of change in length of each member. यानी कि इसका मतलब ये है कि हर एक मेंबर का चेंज इन लेंथ की वैल्यू डिफरेंट हो सकती है, सेम भी हो सकती है, बट जो टोटल चेंज इन लेंथ होगा that will be equal to the algebraic sum of change in length, ठीक है। आगे हम क्वेश्चंस देखेंगे जहां पर बीच में भी फोर्सेस लग रहे होंगे, ठीक है। बीच में जब फोर्सेस लग रहे होंगे तो क्या होगा, उस केस में कुछ मेंबर्स, कुछ कंपोनेंट जो होंगे वो कंप्रेशन में होंगे, दैट्स वाई वहां पर चेंज इन लेंथ हमको नेगेटिव मिलेगा, और यहां पर हम लोग क्योंकि अलजेब्रिक सम कर रहे हैं that's why sign convention use करेंगे, हम लोग टेंसाइल यानी कि एक्सटेंशन को पॉजिटिव लेंगे और कंप्रेशन को हम नेगेटिव लेंगे। तो ये तीन जो है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किसको लेकर के, Members in Series के बारे में। नाउ हम देखते हैं Members in Parallel. तो अब हम देखते हैं Members in Parallel के बारे में। जैसा कि हमने Members in Series में देखा, उसके मैंने तीन क्राइटेरियाज आपको बताए दैट जो members end to end connected होते हैं उनको हम Members in Series बोलते हैं। और इसको मैकेनिकली चेक करने के लिए हम किसी भी एक एंड पे अगर लोड अप्लाई करें तो देखेंगे कि सभी मेंबर्स में सेम लोड लगेगा, यानी कि जो Members in Series होते हैं वो लोड को शेयर नहीं करते। तो Members in Parallel डेफिनेटली इसका अपोजिट होगा, यानी कि मेंबर्स को मैं इस तरह से जोड़ूं कि जब उस पर कोई सिंगल लोड लगाया जाए तो वो मेंबर्स उस लोड को आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर ले, आपस में शेयर कर लें, तो ऐसे मेंबर्स को मैं बोलूंगा Members in Parallel. जैसे कि यहां पर मैं एक बार ले लेता हूं जो कि स्टील का बना हुआ है, ठीक है, एक सर्कुलर यहां पर रॉड ले लेता हूं, this is made up of steel, ठीक है, और इसको एनवेलप करके रखा हुआ है यहां पर कॉपर। जो कॉपर है वो स्टील की एनवेलपिंग सरफेस है, this is steel and this is copper. तो अब आप देखेंगे कि जब मैं यहां पर लोड अप्लाई करूंगा, इसको अगर मैं किसी प्लेट से यहां पर बाउंड कर दूं, आपस में जोड़ दूं, इसको आपस में वेल्ड कर दूं, देन यहां पर मैं एक लोड अप्लाई करूं P, तो ये जो P लोड है वो स्टील और कॉपर के बीच में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो यहां पर मुझे समझ आया कि जो लोड है वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, सो डेफिनेटली ये जो कंपोनेंट्स हैं that is steel and copper, they are in parallel. अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं एक बार कि सीरीज में क्या होता था। सीरीज में होता था ये कि अगर मैं सिंगल लोड लगाता था वो तो आपस में डिस्ट्रीब्यूट हो जाते थे, ठीक है, आपस में वो जो लोड थे वो सभी में इक्वली अप्लाई हो जाते थे, सारे कंपोनेंट्स में सेम लोड लगता था, ठीक है। अब यहां पर अगर मैं कहीं पर सेक्शन काटूंगा या फिर अगर मैं किसी सीरीज वाले कंपोनेंट्स में अगर सेक्शन काटूंगा तो क्या होगा, ठीक है। जैसा मैं देख सकता हूं यहाँ पर दो मटेरियल्स हैं, लेट अस से इसका यंग्स मॉडुलस स्टील का ES है और कॉपर का यंग्स मॉडुलस EC है। नाउ मैं एक सेम कंडीशन लेता हूं, ठीक है, इसमें भी मैं स्टील और कॉपर लेता हूं, लेकिन मेंबर यहां पर सीरीज में नहीं, यहां पर मेंबर जो है वो सीरीज में जुड़े हुए हैं, this is steel and this is copper, ठीक है। नाउ ये जो लेंथ है this is L, this is L as well, so this is x equal to zero, this is x equal to L and this is x equal to two L, okay. तो यहाँ पर जो मेंबर्स है वो सीरीज में है, सेम मटेरियल, यहाँ पर भी स्टील और कॉपर मैंने लिया है, यंग्स मॉडुलस जो है वो ES है यहाँ पर और कॉपर का EC है, ठीक है। नाउ जब मैं यहाँ पर सेक्शन काटता हूं तो मुझे क्या मिलता है, यहाँ पर जब मैं सेक्शन काटता हूं, उस सेक्शन को ऑब्जर्व करता हूं तो मुझे देखने को मिलता है कि जो स्टील है और कॉपर है वो एक दूसरे के साथ कॉन्सेंट्रिक है और इस क्रॉस सेक्शन में जो स्टील है उसको कॉपर ने एनवेलप करके रखा है। तो बेसिकली यहाँ हो क्या रहा है, यहाँ पर हुआ ये कि मुझे जो दो कंपोनेंट, जो दो मटेरियल्स से मिलकर के ये कंपोनेंट बना हुआ है वो पर्टिकुलर मटेरियल्स मुझे इस सेक्शन पे ऑब्जर्व हो गए। लेकिन अगर वही काम मैं यहाँ करता हूँ, ठीक है, जो कि Members in Series है, इसमें सीरीज वाले मेंबर में जब मैं कोई सेक्शन काटता हूँ तो मैं देखता हूँ यहाँ मैंने दो सेक्शन काटे, एक्स एक्स और वाई वाई, दो सेक्शंस मैं यहाँ पर काटता हूं तो मैं देखता हूं एक्स एक्स की जो बात करूंगा मैं तो एक्स एक्स पे सिर्फ मुझे स्टील दिखेगा यहाँ पर, ठीक है, ये जो सेक्शन है स्टील पे कटा हुआ है तो यहाँ पर मुझे सिर्फ स्टील का ऑब्जर्वेशन मिलेगा और इस सेक्शन पे सिर्फ कॉपर दिखाई देगा। यानी कि एक और डिफरेंस मुझे समझ आता है कि Members in Series जो होते हैं उससे किसी पर्टिकुलर लोकेशन में अगर मैं कोई सेक्शन काटूं तो उस पर्टिकुलर लोकेशन का बस मटेरियल मुझे दिखेगा और जो भी मटेरियल उस कंपोनेंट में इन्वॉल्व है वो मुझे नहीं दिखेंगे। लेकिन अगर मैं Members in Parallel की बात करूंगा और Parallel में वाले मेंबर्स में अगर मैं कोई सेक्शन काटता हूं तो उस सेक्शन पे जितने भी मटेरियल्स से मिलकर के ये बना होगा वो सभी के सभी दिख जाएंगे। ठीक है, तो यहां पर भी मैं नंबर ऑफ मटेरियल्स यूज कर रहा हूं, यहां पर भी मैं नंबर ऑफ मटेरियल्स यूज कर रहा हूं, लेकिन यहां पर जो मटेरियल्स की जो भी मटेरियल्स मैंने यूज किए हैं वो किसी एक सेक्शन पे मुझे पूरे के पूरे नहीं दिख रहे हैं, अलग-अलग सेक्शंस पे अलग-अलग मटेरियल दिख रहे हैं। तो यहां पर इनको एक और नाम से जाना जाता है। यहां पर क्योंकि कंपोजिशन था वो एक सेक्शन पे दिख जाता है, दैट्स वाई इसको हम बोलते हैं कंपोजिट, कंपोजिट सेक्शन। यहां इसको Members in Parallel को हम एक और नाम से जानते हैं हमारे सब्जेक्ट में, दैट इज कंपोजिट सेक्शन। और ये भी अलग-अलग मटेरियल्स के कंपोजिशन से मिलकर के बना हुआ है, लेकिन अलग-अलग मेंबर्स अलग-अलग मटेरियल के हैं, एक सेक्शन पे सारे मटेरियल्स नहीं दिख रहे हैं, दैट्स वाई मैं इसको कंपोजिट मेंबर भी बोलूंगा। Composite members, composite member generally refer करेंगे हम लोग किसके लिए, सीरीज के लिए, और इसको हम रिफर करेंगे Parallel के लिए। ठीक है, तो ये बेसिक से डिफरेंस है सीरीज और Parallel में। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, जैसे कि मैंने बताया Members in Series को सॉल्व करने के लिए बेसिकली जो जो लोड लगे होंगे, ठीक, वो उसका हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे, ठीक, और जो जो लोड लग रहे हैं नंबर ऑफ कंपोनेंट्स पे उसको हम कैलकुलेट करेंगे। देन मैंने वहां पर आपको एक पॉइंट बताया था, that is total elongation, that is del L T is equal to summation of del L, यानी कि टोटल जो इलोंगेशन मिलेगा वो सभी मेंबर्स के चेंज इन लेंथ का एल्जेब्रिक सम होगा। तो वहां पर जो भी चेंज इन लेंथ हमको फाइंड आउट करनी है वो सभी सॉल्व हम लोग कर पाएंगे। मैं आपको बताऊंगा भी कि क्या-क्या चीजें आप लोगों को वहां पर केयर करनी होगी, किस तरह से हमारा प्रोसीजर होगा। यहां पर आप देखेंगे कि जो लोड मैंने लगाया है वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसके भी प्रॉपर्टीज लिख देता हूं। So members in parallel, so members in parallel के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहां पर जो अप्लाइड लोड होता है, जो एक्सटर्नल लोड है, वो आपस में लोग शेयर कर लेते हैं। सी, तो ये हो जाएगा the applied, the applied load is shared among the materials. ठीक है, सेकंड पॉइंट क्या होगा आप देखिए, जितना इलोंगेशन, अगर यहाँ स्टैटिक इक्विलिब्रियम में इसको रहना है तो उस केस में जितना डिफॉर्मेशन ये कॉपर देगा उतना ही डिफॉर्मेशन स्टील को देना होगा। जितना एक्सटेंशन हमको स्टील में मिलेगा उतना ही एक्सटेंशन हमको कॉपर में भी मिलेगा। यानी कि जो स्ट्रेन की वैल्यू है या फिर जो डिफॉर्मेशन का मैग्नीट्यूड है वो दोनों में सेम होगा। जबकि जब हम Members in Series में हमने देखा था कि जो डिफॉर्मेशन का मैग्नीट्यूड था वो हर एक मेंबर में अलग-अलग हुआ करता था, तो उसके अपोजिट Members in Parallel में जो डिफॉर्मेशन होगा, deformation of each material, each material will be equal. जैसे अभी यहाँ पर मैंने स्टील लिखा है एंड कॉपर लिखा है, अगर मैं कोई भी दो material, material number 1 and material number 2 की बात करूं, so del L one that is for material number 1 will be equal to del L of material number 2। ये यहाँ पर कंडीशंस हैं, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे सीरीज के और Parallel के, अब हम वो देखते हैं। तो अब हम देखते हैं Members in Series के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया Members in Series जो है वो एंड टू एंड कनेक्टेड होते हैं। अब जो इसके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स होते हैं, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स में जनरली आपको एक सिंगल लोड ना देकर के number of loads number of points पे लगे हुए होते हैं, ऐसा क्वेश्चन दिया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास क्वेश्चन है एक, इस क्वेश्चन में मैं देख सकता हूं नंबर ऑफ पॉइंट्स के एल एम एन पे हमारे पास चार लोड लगे हुए हैं जिनकी वैल्यूज आप यहाँ पर डायग्राम पे देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ ये Members in Series है क्योंकि पहली बात यहाँ एंड टू एंड कनेक्शन है, ठीक। थर्ड क्राइटेरिया, अगर मैं इसके किसी एक एंड पे सिंगल लोड लगाऊं तो ये लोड जो है सभी में सेम होगा, तो डेफिनेटली Members in Series का प्रॉब्लम है। अब ऐसा केस जब किसी Members in Series में नंबर ऑफ पॉइंट्स पे नंबर ऑफ लोड लगे होते हैं, ऐसे केस को सॉल्व करने के लिए मैं यूज करता हूं सुपरपोजिशन थ्योरम। तो पहले हम समझ लेते हैं कि सुपरपोजिशन थ्योरम क्या है। सुपरपोजिशन थ्योरम में हम टोटल इलोंगेशन निकालने के लिए जो इंडिविजुअल कंपोनेंट्स है उनके डिफॉर्मेशन को कैलकुलेट करते हैं और उनको सुपर इंपोज कर देते हैं, ठीक है। अब सुपर इंपोज कैसे किया जाएगा, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था मेंबर सीरीज के लिए total change in length is equal to algebraic sum of change in length of each member. So ये जो मैंने आपको एक्सप्रेशन बताया है, this is the statement of superposition theorem. यानी कि अगर आपको टोटल इलोंगेशन निकालना है तो टोटल इलोंगेशन जो होगा that will be the algebraic sum of elongation of each member or the change in length of each member. So I can write using superposition theorem that change in length, change in length of composite, composite member, that is members in series, is equal to, is equal to the algebraic sum of the algebraic sum of change in length of each member. तो ये हमारा सुपरपोजिशन थ्योरम है जिसको हम लोग यूज करके ऐसे कंपोजिट मेंबर, ऐसे कंपोजिट मेंबर्स का जो टोटल चेंज इन लेंथ है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन की मदद से हम समझेंगे किस तरह से हम प्रोसीड करने वाले हैं। तो क्वेश्चन में हमको एक स्टील का बना हुआ कंपोजिट मेंबर दिया हुआ है। यहाँ पर जो सारे आपको सेगमेंट्स दिख रहे हैं K L, L M and M N, इन सभी का मटेरियल सेम है, दैट इज स्टील। ठीक है, आपको वेरियस लोड्स दिए हुए हैं, आपको गिवन है कि जो स्टील है उसका यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी 200 गीगापास्कल है और जो इसके क्रॉस सेक्शन है वो सभी सेम है, सभी जो सेगमेंट्स है सभी का क्रॉस सेक्शन इक्वल है and that is equal to 25 mm square. आपको फाइंड करना है चेंज इन लेंथ, ठीक है, दैट इज डेल एल टी आपको फाइंड करना है, टोटल चेंज इन लेंथ यहाँ पर आपको फाइंड आउट करना है। ठीक है, यहाँ पर ये जो सेगमेंट है इसकी लेंथ आपको 500 mm गिवन है, दिस इज 500 mm, दिस इज 400 mm और जो टोटल लेंथ है दैट इज 1700 mm। ओके, तो इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। अब यहाँ पर मैंने बताया था कि सिंगल लोड लगाओगे तो सभी में सेम मिलेगा, लेकिन यहाँ पर डिफरेंट लोड्स आपको गिवन है, तो आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है कि हर एक सेगमेंट में एक्चुअल में कितना लोड है। ठीक है, क्योंकि हम जो फॉर्मूला लगाते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल जो हम फॉर्मूला लगाते हैं चेंज इन लेंथ के लिए, del L is equal to होता है जो P L upon A E. इसको समझते हैं, इसमें जो ये लोड होता है P, that is the load acting on the member. यहाँ पर वेरियस लोड्स लग रहे हैं, अगर मैं यहाँ पर तीन मेंबर नाम दे दूं, मेंबर नंबर 1, 2 एंड 3, तो मेंबर नंबर 1 में जो लोड लग रहा है, 2 में जो लग रहा है और 3 में लग रहा है, इनकी वैल्यू सेपरेटली हमको कैलकुलेट करनी पड़ेगी। ठीक है, अब ये जो फॉर्मूला आया है, ये जो फॉर्मूला आया है ये आता है हमारे हुक्स लॉ से। हम जानते हैं कि जो स्ट्रेस होता है, स्ट्रेस को लिखता हूं मैं resistance force upon area, resisting force upon area, ये होता है स्ट्रेस का डेफिनेशन, उसका formula. Now for static equilibrium, for static equilibrium जो F होता है that is resisting force, resisting force बराबर हो जाता है आपका अप्लाइड लोड P के, equal to P, that is applied load, इसके बराबर हो जाता है। ठीक है, तो यहां से मैं लिखता हूं हमेशा sigma is equal to P by A, where P is the applied load on the member, उस मेंबर पे जो पर्टिकुलरली लोड लग रहा है उसकी वैल्यू है। देन स्ट्रेन की बात करते हैं, स्ट्रेन होता है आपका change in length upon original length, ये होता है। और हुक्स लॉ से हम जानते हैं stress is directly proportional to strain, इसको प्रोपोर्शनलिटी को हटाता हूं तो मुझे मिल जाता है E इंटू एप्सिलॉन। सॉल्व करेंगे यहाँ पर P by A is equal to E into epsilon, that is del L by L. तो यहां से मुझे मिला था del L equal to P L upon A E, ये मुझे मिलता है हमेशा। सो, यहां पर जो P है that is basically equal to the resisting force, ठीक है, this is equal to the resisting force. तो मुझे क्या करना है, मुझे यहां पर हर एक सेगमेंट में जो रेजिस्टिंग फोर्स है बेसिकली उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब रेजिस्टिंग फोर्स जो है that is a kind of internal force. अब इंटरनल फोर्सेस को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग मेथड ऑफ सेक्शन यूज करेंगे। ठीक है, मेथड ऑफ सेक्शन, So method of section, जैसे कि मैंने प्रीवियसली आपको बताया है कि जिस जगह पे आपको रेजिस्टेंस फोर्स कैलकुलेट करना है उस जगह पे आप सेक्शन काट देते हो। Then using condition of static equilibrium उस रेजिस्टिंग फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है हम वो वहां पर कैलकुलेट करते हैं। तो पहला जो स्टेप होता है इस तरह के प्रॉब्लम्स में, that is members in series, उसमें पहला स्टेप होगा आपका फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करना। And to draw the free body diagram of each component we will use the method of section. ठीक है, सो फर्स्ट स्टेप जो होगा हमेशा आपका step number 1 is to draw free body diagram FBD of each component. So सबसे पहले फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेंगे हम लोग कंपोनेंट नंबर 1 का। तो 1 जो है दैट इज के टू एल। यहां पर मैं बीच में देख सकता हूं के और एल के बीच में कोई भी लोड नहीं लग रहा है। ठीक है, यहां पर के पे एक लोड है, लेकिन इसके बाद दैट इज 100 न्यूटन के बाद कोई भी एल से पहले और कोई लोड नहीं है। तो यहां पर मैं कहीं भी सेक्शन काट देता हूं। ठीक है, एक जगह सेक्शन काट दिया। अगर कोई और लोड बीच में आता तो मैं उस लोड के पहले यहां पर सेक्शन काटता। जैसे कि देख सकता हूं नेक्स्ट जो लोड लग रहा है वो लग रहा है एल पे। ठीक है, तो K से L एक सेगमेंट बन गया। देन नेक्स्ट जो लोड लग रहा है वो लग रहा है M पे, so L to M second segment बन गया। देन नेक्स्ट लोड लग रहा है N पे, सो M to N जो है वो थर्ड सेगमेंट बन गया। इस तरह से हम लोग सेगमेंट्स में डिवाइड करते हैं जो कंपोजिट आपके मेंबर्स हैं उनको। जहां जहां पर लोड लग रहा है, जिन जिन पॉइंट के पर लोड लग रहा है उन उन पॉइंट को हम लोग एक सेगमेंट मान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर दो पॉइंट है तो इसको मैंने एक सेगमेंट मान लिया, यहाँ पर दो पॉइंट है तो ये एक सेगमेंट बन गया, यहाँ दो पॉइंट है तो ये एक सेगमेंट बन गया। इस तरह से हम लोगों को प्रोसीड करना है क्वेश्चन में। ठीक है, नाउ इस सेगमेंट में मैं बीच में कहीं पर भी एक सेक्शन काट देता हूं। इस सेक्शन पे मैं देखूंगा कि रेजिस्टेंस फोर्स कितना आ रहा है। ठीक है, सो के एल का फ्री बॉडी डायग्राम बनाया मैंने। इधर इस तरफ लोड लग रहा है 100 न्यूटन, इस तरफ लग रहा है रेजिस्टेंस फोर्स एफ। नाउ यहां पर summation of F equal to zero करूंगा तो मुझे मिल जाएगा 100 minus F equal to zero, या अगर प्रॉपर साइन कन्वेंशन की बात करूं तो लिख सकते हैं हम लोग यहां पर F minus hundred is equal to zero. So basically आएगा हमेशा आंसर आपका F इक्वल टू 100। ठीक है, तो जो फर्स्ट सेगमेंट है हमारा उस पर मुझे मिल गया, फर्स्ट सेगमेंट पे इधर 100 मिल रहा है और इधर भी 100 मिल रहा है। ठीक है, so this is your free body diagram for the segment number 1। Now segment number 2 के लिए बात करते हैं। सेगमेंट नंबर 2 है आपका L M. L M के लिए मुझे अगर रेजिस्टेंस फोर्स निकालना है तो एल से एम के बीच में एक मैं सेक्शन काट देता हूं, ठीक है। अब इस सेक्शन को मैं कैसे मूव करा रहा हूं ये देखना है। यहां पर सेक्शन x इक्वल टू जीरो से x इक्वल टू सेवनटीन हंड्रेड एम एम तक जाएगा। यहां से ट्रेवल करता हुआ सेक्शन वहां तक जा रहा है। तो फर्स्ट इस, इस जोन में रखा मैंने पहले के लिए, अब सेकंड के लिए मैं इस जोन में इसको रखता हूं और इस सेक्शन के पहले जितने भी लोड थे सभी का मैं कैलकुलेशन करूंगा, ठीक है। तो इसके पहले था हंड्रेड लाइक दिस, देन इस कुछ इस तरह से और एक लोड आ गया है दैट इज 250 न्यूटन्स, ओके। नाउ यहां पर रेजिस्टिंग फोर्स जो लग रहा है दैट इज एफ, ठीक है। नाउ फिर मैं यहां पर summation of F equal to zero करता हूं तो मुझे मिल जाएगा F plus 250 minus hundred is equal to zero। तो ये मुझे मिल जाएगा F equal to hundred minus two fifty that is minus one fifty, ठीक है, माइनस वन फिफ्टी। तो माइनस वन फिफ्टी का मतलब क्या है, जो रेजिस्टेंस है, माइनस का मतलब हो गया कंप्रेशन, तो रेजिस्टेंस में आ गया यहाँ पर कंप्रेशन, तो ये हो जाएगा F इक्वल टू वन फिफ्टी। ये जो है कंप्रेशन है, तो इस तरफ भी क्या होगा, कंप्रेशन फोर्स आएगा, ठीक है। दिस इज 150। आप इसको दूसरे तरीके से भी देख सकते हैं। दूसरे तरीके से कैसे देखेंगे, जैसे कि ये है आपका 250, इसका आप दे सकते हो, इसका सेंस इस तरफ है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, 100 का जो सेंस है वो निगेटिव एक्स डायरेक्शन में है, ठीक है। नाउ जो 250 वो डेफिनेटली 100 से बड़ा है, अगर मैं दोनों को आपस में ऐड कर दूं तो ये अपोजिट होने के कारण आपस में रिड्यूस हो जाएंगे, घट जाएंगे, तो ये हो जाएगा 250 माइनस हंड्रेड, 250 माइनस हंड्रेड आएगा 150, ओके। नाउ जो डायरेक्शन होगा नेट फोर्स का, उसका डायरेक्शन होगा जो ग्रेटर फोर्स है उसके तरफ। तो ग्रेटर फोर्स कौन सा है हमारा 250 न्यूटन, तो जो रिजल्टेंट फोर्स आएगा दैट इज 150, उसका डायरेक्शन होगा 250 के अलोंग। सो ये है आपका 250 का डायरेक्शन, तो इस डायरेक्शन में 250 लगा, सॉरी इस डायरेक्शन में 150 लगा, तो इस तरफ से रेजिस्टेंस फोर्स आएगा इसके अपोजिट 150। तो हमको मिल गया बॉडी नंबर टू का free body diagram. Similarly body number third का मैं ड्रॉ करूंगा दैट इज एम एन का। अब इसको आप चाहो तो शॉर्ट में भी निपटा सकते हो, सॉफ्ट में कंप्लीट कर सकते हो। ये हो जाएगा आपका 50। यहां से मैं सेक्शन काट दूं अगर ऐसा, तो इस तरफ 50 लोड लग रहा है तो इसके अपोजिट इस तरफ भी 50 का लोड लगेगा। तो ये इस तरफ लगा है एन पे 50 न्यूटन का लोड, तो एम पे उसका रेजिस्टिंग फोर्स जो एफ होगा दैट विल बी 50 न्यूटन। तो इस तरह से मैंने जितने भी सेगमेंट थे सभी पे मौजूद रेजिस्टिंग फोर्सेस को कैलकुलेट करके उसका फ्री बॉडी डायग्राम बना लिया, ठीक है। अब मुझे सभी पे फोर्सेस की वैल्यू मालूम है, मुझे सभी का लेंथ मालूम है। इस वाले सेगमेंट का लेंथ है हमारा 500 mm, बीच वाले सेगमेंट का लेंथ हो जाएगा 500 प्लस 400 माइनस 1700 दैट इज 800।
mm and जो थर्ड सेगमेंट है उसकी लेंथ है हमारे पास 400 mm। सारी लेंथ मालूम है, क्रॉस सेक्शन एरिया मालूम है। अब हम यहाँ पर फाइनल चेंज इन लेंथ जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमने सभी का फ्री बॉडी डायग्राम बना लिया है। अब देख सकते हैं जो मेंबर नंबर वन है वो टेंशन में है, यानी कि वहां इलोंगेशन मिलेगा। जो मेंबर नंबर टू है वो कंप्रेशन में है तो उसमें हमको कॉन्ट्रैक्शन मिलेगा, और जो मेंबर नंबर थ्री है वो अगेन टेंशन में है तो उसमें हमको फिर से इलोंगेशन मिलेगा। जो इलोंगेशन होता है उसको हम पॉजिटिव लेते हैं और जो कॉन्ट्रैक्शन होता है उसको हम नेगेटिव लेते हैं। सो, यहां से फिर से मैं लिखूंगा del L T, that is net change in length या total change in length is equal to the algebraic sum of change in length of each component. ठीक है, so that is member number one two three. So this will be the algebraic sum of del L1 plus del L2 and del L3. Okay, so del L1 plus del L2 and del L3, ये होगा इसका सॉल्यूशन। नाउ इसमें जो फोर्सेस है वो कंप्रेसिव है, इसमें जो फोर्स है वो टेंसाइल है, तो उसको हम जब पुट करेंगे with sign, that is positive force को, टेंसाइल फोर्स को पॉजिटिव एंड कंप्रेसिव फोर्स को एज अ नेगेटिव पुट करेंगे, तो अपने आप यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर है वो आ जाएगा। ठीक है, सो ये हो जाएगा P1 that is 100 Newton into L1 that is 500 upon A1 that is 25 into E1. E1 है आपका 200 गीगा पास्कल, आपको 200 गीगा पास्कल गिवन है। फोर्स जो है वो आप यहाँ न्यूटन में लिखे हैं, यहाँ पर हमारे पास लेंथ जो है mm में है, तो इसको मुझे न्यूटन पर mm स्क्वायर में कन्वर्ट करना होगा, तो ये हो जाएगा 200 into ten to power three newton per mm square. This is the conversion between the giga pascal and newton per mm square. ये मैंने प्रीवियस वीडियोस में आपको क्लियर किया हुआ है, आप वहां जाकर के देख सकते हैं। तो हो जाएगा 200 into ten power three plus del L two, del L two में आ जाएगा P, यहां पर जो P है दैट इज 150 और कंप्रेसिव है, सो माइनस 150 इंटू जो लेंथ है that is 800 mm divided by A, area है again 25 into 200 into ten to power three plus 50 into इसका जो लेंथ है that is 400 upon A that is 25 into E that is 200 into ten to power three. Okay, solve करते हैं इसको, हमें जो टोटल चेंज इन लेंथ है वो मिल जाएगा। तो यहाँ चेंज इन लेंथ आ रहा है हमारे पास minus zero point zero one M M, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ मीटर्स में minus zero point zero one into ten to power minus three meters. This is our total change in length और the net change in length. Now answer हमको माइनस में मिल रहा है, इसका मतलब ये है कि ओवरऑल जो लेंथ है इस कंपोनेंट की वो डिक्रीज हुई है। ठीक है, so negative sign, negative sign stands for कॉन्ट्रैक्शन। सो इसका जो टोटल लेंथ है उसमें इतना कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पर हुआ है। इसको अगर मैं चाहूँ सो इसको लिख सकता हूँ माइनस टेन माइक्रोमीटर्स भी इसको लिख सकता हूँ, ठीक है। अगर आप यहाँ पर माइनस को हटाना चाहते हैं तो आंसर को आपको कुछ इस तरह से लिखना होगा, that is del L T is equal to ten micrometers contraction. So this is the proper way of representation. और आपको जो यूनिवर्सिटी एग्जाम्स होते हैं आपके, उसमें आपको ध्यान रखना होता है कि आपका जो रिप्रेजेंटेशन है सोल्यूशन का वो प्रॉपर हो। तो अगर आप यहाँ से माइनस टेन हटाएंगे तो आपको यहाँ साथ में लिखना होगा ten micrometers contraction. Okay, so this is our answer. I hope आपको जो इसके प्रोसेस है वो क्लियर हुए होंगे, ठीक है। नाउ इस तरह के क्वेश्चंस में जनरली प्रॉब्लम जाती है ये जो फ्री बॉडी डायग्राम है उसको बनाने में, ठीक है। सो फ्री बॉडी डायग्राम के लिए हम एक बार और एक डिस्कशन इस पे रखते हैं। तो अगर आप इस तरह के प्रॉब्लम्स में मेथड ऑफ सेक्शंस के कंसेप्ट से, जो कि काफ़ी वर्सेटाइल कंसेप्ट है, अगर आप उसमें कंफर्टेबल नहीं हो तो उस केस में अगर आप सिंपल अप्रोच यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सिंपल मैथमेटिकल अप्रोच है, बहुत ही ईजी है, ठीक। यहाँ पर इनडायरेक्टली हम मेथड ऑफ सेक्शन ही यूज कर रहे हैं, बट ये समझने में हमको आसान लगता है, तो मैं ये मेथड आपके साथ डिस्कस करता हूँ। हम लोग जैसे मैंने बताया सेक्शन हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं किसी एक एंड से और देन एक्सट्रीम एंड तक उसको लेकर के जाएंगे। मैं यहाँ से के से स्टार्ट कर रहा हूँ, यानी यहाँ पर मैंने x इक्वल टू जीरो पुट कर दिया, ठीक है। तो ये सेक्शन मैं यहाँ रखा, अभी फर्स्ट सेक्शन के लिए मुझे एफबीडी बनाना है। अब मैं यहाँ पर मेथड ऑफ सेक्शन यूज नहीं करना चाहता, तो देख सकता हूँ K L is our first segment, उस पर लोड लग रहा है हंड्रेड, तो मैंने यहाँ पर हंड्रेड बना दिया। नाउ रेजिस्टेंस फोर्स जो होगा वो सिंपली अप्लाइड के अपोजिट होगा, तो यहाँ पर इसके अपोजिट आ जाएगा इस डायरेक्शन में, इसका डायरेक्शन इस तरफ है, इसका अपोजिट डायरेक्शन में रेजिस्टेंस फोर्स आ जाएगा equal to the applied force, that is hundred newton. Okay, now अब मैं ड्रॉ करूंगा, के एल का ड्रॉ हो गया। नाउ अब सबसे, सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप जो सेट, जो बीच वाले जो भी सेगमेंट्स हैं, यहाँ पर तो तीन सेगमेंट हैं, ठीक है, हो सकता है चार हो, तो बीच वाले जो पोर्शन है उसका आप लास्ट में ड्रॉ करो तो आपको बहुत ही टाइम सेविंग होती है यहाँ पर, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर जो लास्ट वाला सेगमेंट है इसके लिए डायरेक्टली ड्रॉ कर सकता हूँ। इसके लिए अब मैं उल्टा चलूंगा, पहले मैं लेफ्ट टू राइट गया था, अब मैं राइट टू लेफ्ट जाता हूँ, ठीक है। तो राइट टू लेफ्ट जाऊंगा तो सबसे पहले मुझे दिखेगा इस तरह, इस डायरेक्शन में अगर मैं मूव करता हूँ सबसे पहले मुझे दिखेगा फिफ्टी न्यूटन का लोड, तो मैं यहाँ पर फिफ्टी न्यूटन का लोड अप्लाई कर देता हूँ। So this is our applied load. Now इसका जो रेजिस्टिंग फोर्स मिलेगा मुझे इस तरफ वो कितना होगा, equal but opposite to fifty newton, तो ये हो जाएगा फिफ्टी न्यूटन। तो आप देख सकते हैं मुझे फर्स्ट सेगमेंट और थर्ड सेगमेंट का जो टोटल फ्री बॉडी डायग्राम था वो इजीली मिल गया। नाउ सेकंड सेगमेंट का ड्रॉ करते हैं, ठीक है। नाउ सेकंड सेगमेंट का ड्रॉ करने के लिए क्या किया जाए, यहां पर जो सेकंड सेगमेंट है उस पर आप देख सकते हो एल पे 250 का लोड लगा हुआ है और के पे 100 का लोड लगा हुआ है। दोनों के डायरेक्शंस को देखिए, अगर दोनों सेम डायरेक्शन में है तो वो जुड़ जाएंगे, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है तो घट जाएंगे। इस चीज का ख्याल रखना है। क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि अगर दोनों सेम डायरेक्शंस में होंगे, अगर ये दोनों का डायरेक्शन सेम होता तो जुड़ जाते, अगर दोनों का अपोजिट डायरेक्शन तो आप तो ये दोनों आपस में घट जाएंगे और इनका एक रिजल्टेंट फोर्स आएगा घटने के बाद, जो आंसर आएगा उसको मैं रिजल्टेंट फोर्स बोलूंगा। वो जो रिजल्टेंट फोर्स होगा उसका डायरेक्शन जो इन दोनों में बड़ा फोर्स होगा उसके तरफ होगा। जैसे कि इसमें अभी 100 फोर्स लग रहा है, उधर यहाँ पर 250 का फोर्स लग रहा है, ठीक है। नाउ 250 डेफिनेटली बड़ा है 100 से, तो जो भी इनका रिजल्टेंट आएगा यानी कि इनको घटाने के बाद जो मुझे फोर्स मिलेगा वो हमेशा जो बड़े वाला फोर्स होगा उसके डायरेक्शन में लगेगा, जो ग्रेटर वैल्यू ऑफ फोर्स होगी उसके डायरेक्शन में लगेगी। दोनों को मैं यहाँ पर घटा देता हूँ, ये हो जाएगा 250 माइनस 100, ठीक है, 250 माइनस 100 दैट इज 150। जो बड़ी वैल्यू है फोर्स की दैट इज 250। सो जो 150 वाली हमको वैल्यू मिल रही है, जो आंसर हमारा आ रहा है इन दोनों को घटाने के बाद, वो इस डायरेक्शन में लगेगा 250 के डायरेक्शन में। 250 का डायरेक्शन कुछ ऐसा है, ठीक है। तो 150 जो हमारा आंसर मिल रहा है दैट इज 250 माइनस 100, उसका डायरेक्शन भी यही होगा। So this is our applied force at segment number 2। Now resisting force जो होगा वो हमेशा अप्लाइड फोर्स के equal in magnitude but opposite in direction होगा। तो ये हो गया इसका resisting force, this is 150 newton. तो इस तरह से हमने बहुत ही आसानी से जो तीनों सेगमेंट्स थे उसका फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ कर लिया। अब मैं यहाँ पर जो सोल्यूशंस हैं जो तो मैंने आप लोगों को प्रीवियसली बताए हैं वो सेम मैं प्रोसीजर फॉलो करते हुए आंसर कैलकुलेट कर सकता हूँ। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने Members in Series देखा, हमने Members in Parallel देखा, दोनों में किस तरह के डिफरेंसेस हैं वो सारी चीजें हमने देखी, जो स्टैंडर्ड उसके प्रोसीजर्स होते हैं वो क्या होंगे वो हमने देखा, जो जनरल आइडिया उनके उनके पीछे वो हमने देख लिया। मैंने यहाँ पर आपको जो Members in Series है उसके प्रॉब्लम्स को किस तरह से डील करना है ये मैंने आपको डिटेल में बताया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम Members in Parallel के प्रॉब्लम को डील कर सकते हैं, किस तरह से उसके जो प्रोसीजर है वो होने वाले हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो आई होप मैंने जो भी चीजें आज आपको पढ़ाई हैं related to series and parallel वो आपको क्लियर हुए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है आज के इस टॉपिक से तो आप नीचे कमेंट, कमेंट बॉक्स पे अपने जो भी डाउट्स है वो पोस्ट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि मीन टाइम में आपके जो डाउट्स हैं वो रिजॉल्व किए जाएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। अगर आप हमारे इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और नीचे वाले बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि हमारे लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। मेरे और मेरे GATE ACADEMY PLUS टीम की तरफ से आप सभी को थैंक यू।